नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। Madhya Pradesh में आदिवासी छात्रों की छात्रवृत्ति रुक गई है। बताया जा रहा है कि करीब तीन लाख सैंतालीस हजार छात्रों के पैसे केंद्र सरकार के पास अटके हुए हैं। यह स्थिति जनजातीय कार्य विभाग के अधिकारियों की लापरवाही के कारण उत्पन्न हुई है। हालांकि शिवराज सरकार ने इससे पल्ला झाड़ते हुए कहा है कि राज्य शासन ने अपने हिस्से के पैसे जारी कर दिए हैं। दरअसल Madhya Pradesh में नौवीं और दसवीं कक्षा में करीब तीन लाख सैंतालीस हजार आदिवासी छात्र छात्राएं हैं। प्रति छात्र के हिसाब से लड़कों को चार सौ रुपये और लड़कियों को छह सौ रुपये छात्रवृत्ति दी जाती है, लेकिन इस साल छात्रवृत्ति के करीब पचहत्तर करोड़ रुपए केंद्र सरकार की ओर से जारी नहीं हुई है। बताया जा रहा है कि जनजातीय कार्य विभाग ने छात्रवृत्ति के पैसों के लिए केंद्र को प्रस्ताव ही नहीं भेजा है। साथ ही अधिकारियों की इस लापरवाही का नतीजा अब प्रदेश के आदिवासी छात्रों को भुगतना पड़ रहा है। राज्य सरकार में जनजाति कल्याण मंत्री मीना सिंह ने इस मुद्दे से पल्ला झाड़ते हुए कहा कि राज्य सरकार ने अपने हिस्से के पैसे दे दिए हैं। मामले पर पूर्व मंत्री व आदिवासी नेता ओमकार सिंह परमार ने कहा कि मेरे पास छात्रों के अभिभावक लगातार शिकायत लेकर आ रहे हैं। मरकाम के मुताबिक ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों के लिए भी केंद्र से दो सौ साठ करोड़ रुपए आने थे, लेकिन इसके एवज में महज एक सौ संतानवे दशमलव दो चार करोड़ रुपए मिलते हैं। पूर्व मंत्री ने बताया कि उन्होंने जनजाति कल्याण मंत्री से इस संबंध में बात भी की है, लेकिन कोई संतोषजनक जवाब उन्हें नहीं मिल पाया है।